किन्नर भगवान द्वारा बनाया गया वो रूप है जिसे आम इंसानों ने कभी अपने जैसा समझा ही नहीं है किन्नरों को कभी समाज में इज़त नहीं बख्षी गई है इनसे लोग इतना दूर भागते हैं कि अगर ये कहीं पर दिखाई भी दे जाएं तो सभी इनसे मुह मोड लेते हैं जैसी ये इस समाज में रहने लायक ही ना हो लेकिन दोस्तो आज इस वीडियो में हम जिस किन्नर के बारे में बात करने वाले हैं उनके हुसन के आगे हर कोई फेल है ये जहां भी दिख जाती है तो वहां इनके चाहने वालों की भीड लग जाती है ये शक्सियत और कोई नहीं बलकि पूजा शर्मा उर्फ मुंबई लोकल की रेखा हैं जिनकी आदा के चर्चे आज बूरे भारत में हैं दोस्तो पूजा शर्मा उर्फ रेखा वो किनर हैं जिनके हुसन के कायल आम इंसान से लेकर बॉलिवुड के कई बड़े सितारे भी हैं पूजा शर्मा का पहले का जीवन कैसा भी बीता हो लेकिन आज ये ऐशो अराम की जिन्दगी जी रही है लेकिन आप सभी ये सोच कर हैरान हो रही होंगे कि आखिर ये है कौन और क्यों इनके इतने चर्चे हैं तो मैं आपको बता दू कि पूजा शर्मा उर्फ रेखा एक किनर है जो मुंबई लोकल में सफर कर रहे यात्रियों का मनुरंजन करती है इनकी खूपसूर्ती से लेकर इनकी अदाएं इतनी कातिलान हैं कि जो कोई भी इनहें एक बार देख ले ये उसे ही अपना दिवाना बना लेती है पूजा शर्मा एक इंटरनेट सेंसेशन है जो टिक टॉक और इंस्टाग्राम जैसे सोशल मीडिया प्लैटफॉर्म के चलते आज पूरे भारत में अपनी पहचान बना चुकी है किसी आम किनर की तरह ये भी लोगों से पैसे मांग कर अपना गुजारा करती है लेकिन लोगों से पैसे लेने का तरीका इनका बाकी किनरों जैसा बिलकुल भी नहीं है बलकि ये तो मुंबई लोकल में लोगों का मनोरंजन करके उनका दिल जीतती है हाला कि ये शुरू से इतनी फेमस नहीं थी बलकि शुरू में इन्हें भी मुंबई लोकल में सफर करने वालों के अलावा और कोई भी नहीं जानता था लेकिन एक दिन इनकी किस्मत तब चमकी जब इन्होंने अपने डांस के वीडियो टिक टॉक और इंस्टाग्राम पर डाल दिया और देखते ही देखते वो वीडियो सूशल मीडिया पर वाइरल हो गया और हर कोई इनकी खुबसूर्ती और इनकी अदाओं का दिवाना हो गया अब सोशल मीडिया का तो आप सभी को पता ही है कि अगर सोशल मीडिया पर लोग किसी को पसंद कर ले तो फिर उसकी जिंदगी रातो रात बदल जाती है इस वीडियो के बाद इनकी जिंदगी भी पूरी तरह बदल गई सूशल मीडिया पर पूजा शर्मा को खूब पसंद किया जाने लगा और इसका सबसे बड़ा कारण इनका पहनावा है आपको बता दे कि पूजा शर्मा का लुक और इनके डांस करने का स्टाइल बिलकुल बॉलिवुट की एवर ग्रीन अदाकारा रेखा जैसा है इनका रेखा की तरहा ही दिखना और उनकी तरहा ही डांस करना लोगों को इतना पसंद आया कि उसके बाद से ही इनके फैंस इन्हें रेखा बुलाने लगे इसके बाद से पूजा शर्मा के चर्चे इतने होने लगे कि अब जब भी ये मुंबई लोकल में कदम रखती तो इन्हें देखने के लिए लोगों की भीड लग जाती और इनका डांस देखकर लोगों को काफी मजा भी आता आपको बता दे कि पूजा शर्मा को हमेशा से ही डांस करना काफी पसंद है इसके लावा उन्हें मेक अप करने का भी काफी शौक है पूजा शर्मा आज इतनी ज्यादा मशूर है कि इन्हें अब कई पार्टी फंक्शन में बता और गेस्ट इन्वाइट किया जाता है इतना ही नहीं बलकि पूजा शर्मा इतनी ज्यादा मशूर हो गई है कि आज बॉलिवुड के बड़े प्रोडक्शन हाउस भी इनके काम करना चाहते हैं इन्हें आज कई बड़े रियालिटी शोज में बतौर गेस्ट इन्वाइट किया जाता है लेकिन इनकी साथगी के बारे में आप इस बात से अंदाजा लगा सकते हैं कि पूजा शर्मा आज भी मुंबई की लोकल में लोगों का मनुरंजन करके पैसे कमात हैं एक इंटर्व्यू में पूजा ने एक बार एक बात कही थी जिसमें उन्होंने कहा था कि उन्हें जिन्दगी में सिर्फ एक ही चीज चाहिए और वो है इस्जट अगर आप उनसे प्यार से आदर के साथ बात करेंगे तो ये आपके लिए जान भी दे सकती हैं कहना गलत नहीं होगा कि आज इन्हें वो प्यार और आदर सम्मान मिलता है जिसकी हकदार पूजा शर्मा उर्फ रेखा हमेशा से थी इनकी सबसे बड़ी खासियत ये भी है कि हर समय मुस्कुराती रहती हैं पूजा शर्मा के चहरे पर हर वक्त एक मुस्कान रहती है जो इनकी पिलेरिटी का अंदाजा इस बात से लगा सकते हैं कि आज इनके इंस्टेग्राम पर 165K यानि की 165,000 से भी ज्यादा फॉलोर्स हैं पूजा हर रोज कुछ न कुछ इंस्टेग्राम पर पोस्ट करती रहती हैं और इनकी हर पोस्ट को लोगों से खुब प्यार मिलता है तो दोस्तो ये थी मुंबई लोकल की पूजा शर्मा उर्फ रेखा जिनके हुसन के आगे आज बॉलिवुड की कई अदाकारा फीकी दिखाई देती हैं और जिनका डांस देखने के लिए इनके चाहने वाले हर दम तयार रहते हैं कमेंट करके बताईए कि आपको आज का हमारा ये वीडियो कैसा लगा अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो हम आपके लिए ऐसे ही और मज़दार वीडियो लाते रहेंगे तो अभी इस वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें और हमारे चैनल यार क्रियेटर्स को अभी कर ले मिलते हैं फिर एक ऐसी ही मज़दार वीडियो के साथ